नमस्ते। हिंदू कैलेंडर में आज भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की नौमी तिथि है। ज्योतिषीय हिसाब से नवमी तिथि आठ बजकर उनतीस मिनट एक सेकंड तक रहेगी। उसके बाद अगले दिन दशमी है। नवमी तिथि में शुभ वक्त का जहाँ सवाल है तो तिथि का शुभ अभिजीत मुहूर्त समय सुबह ग्यारह बजकर चौवन मिनट से बारह बजकर चवालीस मिनट के बीच है। अमृतकाल का समय दोपहर एक बजकर अट्ठावन मिनट से तीन बजकर सत्ताईस मिनट के मध्य है। अशुभ समय का जरूर ध्यान रखें। पंचांग अनुसार राहु काल सुबह सात बजकर छियालीस मिनट से नौ बजकर उन्नीस मिनट के बीच है। सनातन धर्म एक जीवन पद्धति है। उसमें तीज, त्योहार और कर्मकांड और धर्म का खास महत्व है। जीवन तीज, त्योहार, तिथियों पर पूजा पाठ तथा जप, तप, व्रत व वैदिक कर्मों की शुभता में गुजरता है। इसलिए शुभ अशुभ मुहूर्त की डिटेल पर गौर करें। लोक मान्यताओं में कई जगह आज के दिन का खास महत्व है। जैसे उदासीन संप्रदाय के लिए चंद्रनवमी, बंगाल और उड़ीसा में तल नवमी, कहीं-कहीं दशावतार जयंती व्रत और जैन धर्मावलंबियों की सुगंध धूप दशमी भी है। राजस्थान में तेजा जयंती भी आज ही के दिन है। इस दिन राजस्थान में मेलों का आयोजन भी किया जाता है। सबसे खास बात, आज शिक्षक दिवस है। आज ही के दिन यानी 5 सितंबर 1888 को हमारे पूर्व राष्ट्रपति भारत रत्न से सम्मानित डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म हुआ था। चूंकि वो राष्ट्रपति बनने से पहले एक शिक्षक थे, इसलिए 5 सितंबर उन्नीस सौ बासठ से उनका जन्मदिन शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाने लगा।
क्योंकि आज का दिन शिक्षकों, गुरुओं को समर्पित है, इसलिए आज यह श्लोक सुने। गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर गुरुर् साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। अर्थात गुरु ही ब्रह्मा है, गुरु ही विष्णु है, गुरु ही महेश है और गुरु ही परम ब्रह्म है। इसलिए मैं सभी गुरुओं को प्रणाम करता हूं। हिंदू कैलेंडर पंचांग को लेकर अब मैं कुछ बताना चाहूंगा। पंचांग का अर्थ है दिन, दिनांक और समय की वैदिक ज्योतिष के अनुसार कालगणना। 24 घंटे के एक दिन के पांच हिस्से होते हैं। जाहिर है पंचांग आज के दिन को सूर्य, चंद्रमा, ग्रह और नक्षत्रों की गति को दर्शाता है। इसी कारण हिंदू कैलेंडर की तिथि, वार, नक्षत्र आदि का योग बनता है। इस गति में ही सही समय पर हम सनातन धर्म के लोग हिंदू अपने शुभ कार्य करते हैं। रिश्ते, सगाई, शादी, कार्यक्रम, उद्घाटन समारोह, परीक्षा, इंटरव्यू से लेकर कारोबार के अलग-अलग महत्व के फैसले करते हैं। उम्मीद है आपको कैलेंडर की यह प्रस्तुति पसंद आई होगी। नया इंडिया चैनल को सब्सक्राइब करें। उम्मीद है आपको कैलेंडर की यह प्रस्तुति पसंद आई होगी। नया इंडिया चैनल को पसंद करके सब्सक्राइब करें ताकि आपको कल के कैलेंडर का समय पर नोटिफिकेशन मिल सके। नमस्ते।